नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए हिंदी विषय के अंतर्गत bhav pallavan अथवा भाव विस्तार का उदाहरण नंबर चौदह लेकर आया हूँ। तो चलो फिर शुरू करते हैं। तो ये प्रश्न नंबर चौदह भी है। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत का bhav pallavan कीजिए। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे उत्तर। तो उत्तर लिखने के बाद लिख देंगे अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत का bhav pallavan. ठीक, अब लिखना शुरू करते हैं। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, यह एक प्रसिद्ध हिंदी कहावत है जो हमें समय की महत्ता और उसके सदुपयोग की शिक्षा देती है। इस कहावत का तात्पर्य यह है कि जब एक महत्वपूर्ण अवसर या समय निकल जाता है तब पछताने से कोई लाभ नहीं होता है। जैसे खेत में बीज बोने के बाद अगर किसान ध्यान नहीं देता और चिड़िया खेत की फसल खा जाती है तो बाद में पछताने से फसल वापस नहीं आ सकती है। इसी तरह जीवन में यदि हम समय रहते सही निर्णय नहीं लेते या अवसरों को गंवा देते हैं तो बाद में पछतावा करने से कोई फ़ायदा नहीं होता है। फिर आगे अगले पैराग्राफ में लिखेंगे कि इस कहावत का भाव यह है कि हमें अपने जीवन में समय के महत्व को समझना चाहिए और हर कार्य को समय पर करना चाहिए। समय एक अनमोल संसाधन है जिसे ना तो रोका जा सकता है ना ही वापस लाया जा सकता है। फिर उसके बाद हम आगे लिखेंगे कि यदि हम समय का सही उपयोग नहीं करते और अवसरों को गंवा देते हैं तो भविष्य में चाहे जितना भी पछताएं वह समय वापस आएगा, ये समय वापस नहीं आएगा और हम केवल खोए हुए अवसरों को ही देखते रहेंगे। यह कहावत हमें यह भी सिखाती है कि लापरवाही और आलस्य से नुकसान उठाने के पश्चात करने से कुछ हासिल नहीं होता है। जो कार्य समय पर करने चाहिए उन्हें टालने या नज़रअंदाज करने से हम अनचाही स्थितियों का सामना करने को मजबूर हो जाते हैं। यानी अगर हम टालम टूल करते हैं, नज़रअंदाज करते हैं तो क्या होता है, फिर हमारे सामने ऐसी समस्या आती हैं जो हम चाहते नहीं थे। आगे लिखेंगे कि इसका एक महत्वपूर्ण पहलू यह भी है कि पछतावा करने के बजाय हमें अपने अनुभवों से सीखना चाहिए और आगे के लिए सतर्क रहना चाहिए। यदि एक बार हमने गलती की है या अवसर गंवाया है तो हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि भविष्य में ऐसी गलतियां ना हों और समय का बेहतर उपयोग करें। इस प्रकार अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, यह कहावत जीवन के हर क्षेत्र में जागरूकता, समय प्रबंधन और अवसरों को पहचानने की ज़रूरत पर जोर देती है। जब भी अवसर मिले उसे पूरी निष्ठा और तत्परता से अपनाना चाहिए, क्योंकि समय की चिड़िया वापस लौटकर नहीं आती है। तो इस प्रकार ये आपका हो गया जब चिड़िया चुग गई खेत फिर पछताए होत क्या, इस ए, कहावत का bhav pallavan. अगर आपको इसमें किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट करके हमें अवश्य बताइएगा। अगर आपके पास bhav pallavan से संबंधित कोई महत्वपूर्ण प्रश्न है तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा, मैं उसे समय रहते ही प्रकट करने, प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा। तो फिर आज के लिए इतना ही। अब हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।